आपका हमारे चैनल में स्वागत है। और यहाँ पे देखिए सब्सक्राइब का लाल बटन, अगर आपने नहीं सब्सक्राइब किया या फिर बेल आइकन भी प्रेस नहीं किया तो ज़रूर कर लें और आपको आगामी वीडियो की सूचना इससे मिलती रहेगी। RVNL rail vikas nigam ltd का हमने पहले भी वीडियो बनाया है और फिर से आज मैं एक शॉर्ट वीडियो बनाऊंगा, छोटा वीडियो बनाऊंगा। और वो इसलिए क्योंकि कुछ सब्सक्राइबर्स ने मुझसे पूछा है, दोस्तों ने, कि सर RVNL पे क्या करें, अभी बाइंग और कर लें, क्योंकि उन्होंने कुछ लोगों ने IPO में भी लेके रखा हुआ है, तो क्या वो होल्ड करें, क्या करें, या वो प्रॉफिट बुक कर लें। तो चलिए हम देख लेते हैं। देखिए RVNL का जो rail vikas nigam ltd का काम क्या है, तो रेल के जितने इंफ्रास्ट्रक्चर के काम है, जैसे कि ब्रिजेस बनाना, इलेक्ट्रीफाइंग करना, वायर बिछाना, तो बहुत काम होते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर में रेल के, है ना, पिलर्स, ब्रिजेस, जैसा कि आप देख सकते हैं वीडियो में भी। और मैं डिटेल्स अगर पढ़ूंगा तो बहुत लंबा वीडियो बन जाएगा। हालांकि मैंने पिछली वीडियो के उसमें काफ़ी डिटेल्स में इसके वेबसाइट के बारे में बताया था, कंपनी क्या काम करती है। अगर आप चाहें तो विजिट भी कर सकते हैं RVNL की वेबसाइट पे भी। तो आज हम इसके कुछ बात कर लेते हैं। देखिए rail vikas nigam ltd तेईस रुपये पंद्रह पैसे पे ट्रेड कर रहा है और यहाँ पे फिफ्टी टू वीक लो था, मतलब जिस दिन ओपन हुआ था ग्यारह अप्रैल को इसकी लिस्टिंग हुई थी, अठारह रुपये पैंसठ पैसे पे और छब्बीस रुपये पंचानवे पैसे इसका हाई था। और अभी भी देखिए ये रिटर्न मतलब twenty one point five two percent, मतलब इक्कीस बाईस परसेंट के आसपास, साढ़े इक्कीस परसेंट के आसपास रिटर्न दे रहा है जब से लिस्ट हुई है कंपनी। मार्केट कैप है चार हज़ार आठ सौ निन्यानवे करोड़ की और टोटल वॉल्यूम जो है हाँ अड़तालीस लाख छः हज़ार पाँच सौ तेईस। फेस वैल्यू अभी भी दो टेन की है। और लिस्टिंग देखिए यहाँ पे लिस्टेड सिंस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस, पंद्रह दिन पहले की बात है। पी रेशियो इसका ten point zero two, E P S है two point three four, price to book है one point two three, deliverable है thirty one point seven one percent और डिविडेंड यील्ड थ्री पॉइंट वन सिक्स। अब कहेंगे कि डिविडेंड तो अभी पे ही नहीं किया होगा क्योंकि कंपनी अभी लिस्ट हुई। दरअसल क्या है, कंपनी ये काम तो बहुत पहले से कर रही है ना, तो जो भी डिविडेंड वगैरह जो भी कंपनी प्रॉफिट कमाती थी, लाभांश कमाती थी, तो वो रेल मिनिस्ट्री को जाता था, रेल मंत्रालय को, क्योंकि वही इसको संचालित करती थी। अभी ये स्वच्छंद रूप से लिस्टेड हो चुकी है। तो बात करते हैं अभी इसमें क्या करना चाहिए, है ना। आज 26 अप्रैल 2019, एक बज गए हैं, सवा एक के करीब, तेरह तेईस रुपये दस पैसे पे ट्रेड कर रहा है, पैंतीस रुपये पैंतीस पैसे की गिरावट पे है। तो मैंने पिछले वीडियो में भी जैसा कहा था कि अगर कुछ लोगों ने मुझसे पूछा था कि इसमें क्या करें, मैं ख़रीद लें या और भर लें, या तो बहुत सारे मार्केट में जो लोगों के एक्सपर्ट्स का कहना है कि ये पचास रुपये के नीचे ये अंडर वैल्यू है, तो ऑब्वियसली इसमें किसी प्रकार का रिस्क नहीं है, लोगों ने कहा। कुछ लोगों ने कहा कि सौ रुपये तक भी ये जा सकता है साल भर में, क्योंकि इसमें बहुत पोटेंशियल है कंपनी के जिस जिस हिसाब से काम है। हाँ, मानता हूँ कि ये पीएसयू कंपनी है, गवर्नमेंट से रिलेटेड कंपनी है, तो बहुत ज़्यादा इसमें मल्टी बैगर बनने की गुंजाइश नहीं होती कि चलो पच्चीस रुपये के स्टॉक आपको पाँच सौ रुपये या हज़ार रुपये हो गया। धीरे धीरे आपको अच्छा रिटर्न डिविडेंड वगैरह भी पे करना शुरू कर सकती है।
तो इस लिहाज से अभी अगर आपको और नीचे के लेवल पे मिलता है, मान लीजिए अभी तेईस रुपये पे है, अगर इत्तेफाक से बाईस इक्कीस, तो थोड़ा-थोड़ा उस हिसाब से आप भरते जाइए, एक्यूमुलेट करते जाइए, है ना। और जब भी आप जित-, जितने दिन भी होल्ड कर सकें, शॉर्ट टर्म में निकलना चाहें शॉर्ट टर्म में प्रॉफिट में निकल सकते हैं, और लंबे समय के लिए भी रखना चाहें तो हो सकता है कि डबल हो जाए, भाई कुछ भी नहीं कहा जा सकता। मार्केट स्टेबल हो जाए, इलेक्शन के बाद जो रिजल्ट्स आने शुरू हों, सारी कंपनियों को फ़ायदा होगा, या इनके पास इतने ऑर्डर्स हैं, या कंपनी भी प्रॉफिट में रहेगी। तो नो डाउट बढ़िया कंपनी है, इसमें गिरावट में ख़रीदा जा सकता है, हर गिरावट पे आप ख़रीदें, मेरा तो ये सजेशन है। तो फ्रेंड्स बस छोटा वीडियो बनाने की कोशिश की थी, कुछ लोगों ने पूछा था, तो मैं यहीं पे अपना वीडियो वाइंड अप करता हूँ। Thank you for watching this video, have a nice day.